Hello and welcome everyone and यहाँ पे हम वापस जुड़ चुके हैं सेवन्थ क्लास की सप्लीमेंट्री रीडर English के साथ। ऑलरेडी जो आपकी पहली English है वो हम डिस्कस कर चुके हैं इन डिटेल, आपको पूरी प्लेलिस्ट उस पर मिलेगी। हमारी प्लेलिस्ट के अंदर एक एक क्वेश्चन एंड पूरी एक एक वर्ड जो है हमने पहली आपकी हनीकम बुक का डिस्कस किया है। जहाँ पे हम बात कर रहे आपकी सेकंड बुक की, सेवन्थ क्लास की जो सेकंड English है NCERT CBSE की, सेकंड बुक का नाम है An Alien Hand एंड उसकी जो पहली स्टोरी है आपकी बुक के अंदर वो है the Tiny Teacher, ठीक है। The Tiny Teacher जो ये वाली स्टोरी है एंड बाकी जो इसकी जितनी भी स्टोरीज है हम सब जो है इसके क्वेश्चंस इस स्टोरी को इन डिटेल डेप्थ में जो है स्टडी करेंगे। एंड बेसिकली ये वाली जो सप्लीमेंट्री English पढ़ने का मकसद ही यही है कि आपकी इससे English इंप्रूव हो, ताकि you would be able to speak some sort of English to an extent, ठीक है ना। तो ये जिसका बेसिक पर्पस है ताकि जो है आपका जो English रीडिंग में है या English लैंग्वेज है इस पर आपका होल्ड अ बिट स्ट्रांगर होना चाहिए। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम अपनी जो चैप्टर है, जो जर्नी है, इसको शुरू करते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है शुरू में मैं जो है इसको यहाँ पे समरी नहीं एक्सप्लेन करूँगा क्योंकि उससे ज़्यादा जो है आपका टाइम निकल जाता है। बट जो मेन पर्पज़ है हमारा चैप्टर की जो है टेक्स्ट को रीड करने का है एंड इसकी मीनिंग को समझने का, ताकि बार बार आप जो है चैप्टर को अगेन एंड अगेन जब समझोगे तो बहुत सी जो है आपका होल्ड बनेगा लैंग्वेज को रीड करने में, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, किस बात का हमें वेट है दिन। The Tiny Teacher, टाइनी का मतलब होता है छोटा, स्मॉल, ठीक है। टाइनी का मतलब होता है स्मॉल एंड स्मॉल होता है बहुत छोटा, ठीक है ना। जिस तरह मे बी इस चैप्टर के अंदर जिस तरह से आंट की बात हो रही है, चींटी जो होती है तो वो बहुत छोटी है, ठीक है ना। टीचर का मतलब होता है उस्ताद। द इसने इसलिए ये लिखा है क्योंकि द हमारे पास क्या है, एक आर्टिकल है। आर्टिकल हमारे पास होते हैं तीन, ए, एन एंड जो थर्ड आर्टिकल होता है हमारे पास वो होता है द। द आर्टिकल जो होता है इसको हम जो है यूनिक चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे Tiny Teacher एक यूनिक चीज़ बन गई, पर्टिकुलर जो है टीचर की बात हो रही है, दैट्स वाई इसने राइटर ने द का यूज़ किया है। ए एंड एन जो हैं इनको हम कहते हैं अपने, ठीक है ना, इनडेफिनेट आर्टिकल्स, इनडेफिनेट आर्टिकल्स। और ये वाला द जो होता है ये हमारा होता है डेफिनेट आर्टिकल्स। कई बार ये चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं, आते हैं आगे मूव करेंगे, ठीक है। हाँ, दो, दो जब चैप्टर को हम शुरू करें उससे पहले हमें राइटर ही कुछ यहाँ पे जो है किसी चीज़ पे फोकस करने को कह रहा है। दो सो वेरी स्मॉल, हालांकि दो का मतलब है हालांकि बहुत छोटा है, हालांकि बहुत छोटा है। The ant is unbelievably intelligent and hard working. जो एंट होती है, ठीक, जो चींटी होती है, अनबिलीवेबली मतलब ऐसी चीज़ जिस पे आप यकीन नहीं कर सकते, इंटेलिजेंट मतलब बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है एंड हार्ड वर्किंग है। तो राइटर के अकॉर्डिंग दो, हालांकि जो आंट है बहुत छोटी है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा जो है अनबिलीवेबली ये इंटेलिजेंट है एंड हार्ड वर्किंग है। Among the various kinds the commonest ant is black or red, ठीक है ना। आ, हमारे यहाँ आप देखेंगे बहुत तरह की जो है आंट्स होती है, बट सबसे जो कॉमनेस्ट आंट है, जो सबसे ज़्यादा जो आंट्स आपने देखी होंगी वो इधर ब्लैक कलर की होती है या फिर रेड कलर की होती है चींटियाँ, right. Ants live in comfortable homes called ant hills, ठीक है ना। आंट्स जिन नेस्ट्स के अंदर रहती है, जिन घरों में रहते हैं, जिन बारोज के अंदर रहती है, हम उनको कहते हैं एंट हिल्स, ठीक है ना। इनके जो अपना आ, नाम है इनके घरों का, जहाँ पे ये रहते हैं उनको हम कहते हैं एंट हिल्स, ठीक है। अब हम चैप्टर को स्टडी करते हैं एंड जहाँ पे हमें क्लू मिल गया कि जहाँ आंट के वही बारे में ही ये चैप्टर हो सकता है। Name the smallest insect you have seen and the wisest, ठीक है ना। हमें जहाँ पे जो आ, ये राइटर है ये हमसे पूछ रहा है कि name the smallest insect you have seen, सबसे छोटा इंसेक्ट। इंसेक्ट का मतलब है कीड़ा, स्मॉलेस्ट का मतलब है छोटा, टाइनी, ठीक है। Name the smallest insect you have seen, किसी छोटे से छोटे इंसेक्ट का आप जो है नाम बताओ जो आपने देखा है। एंड द वाइजेस्ट, और सबसे जो धना हो, जिसको सबसे ज़्यादा अकल हो, सबसे ज़्यादा समझदार वाला जो इंसेक्ट है जो आपने देखा हो, सबसे छोटा और सबसे वाइजेस्ट आपको बताना है। इज इट द फ्लाई, क्या ये फ्लाई है? फ्लाई होती है मक्खी जो घरों के अंदर होती है गर्मियों के टाइम पे। क्या ये मक्खी है? वहीं से हमें कहता है कि कहीं आप ये ना समझ लो कि ये मक्खी है, तो वहीं से इसलिए इसने पूछ लिया हमसे क्या ये मक्खी है। देन खुद ही जवाब देता है नहीं, कि ये मक्खी नहीं है, इट इजंट, ये जो है फ्लाई नहीं है, ये मक्खी नहीं है, ठीक है। इज इट द मॉस्किटो, क्या ये मच्छर है? मॉस्किटो होता है मच्छर, ठीक है ना, फ्लाई होता है मक्खी, मॉस्किटो होता है मच्छर। इज इट द मॉस्किटो, क्या ये मच्छर है? आगे जब इस तरह से क्वेश्चन मार्क पड़ता है तो इसका मतलब ये सवाल इसने पूछा है, तो क्या ये मच्छर है? तो देन राइटर खुद ही जो है उसके बाद कहता है नहीं, ये मच्छर भी नहीं है, नॉट द मॉस्किटो, मॉस्किटो जो है वो भी जो है वाइजेस्ट और जो है स्मॉलेस्ट जो है एनिमल नहीं है, सबसे वाइजेस्ट और सबसे स्मॉलेस्ट जो एनिमल जो है वो नहीं है, ठीक है ना, इंसेक्ट नहीं है। Then it must be the worm, ठीक है ना। देन जो है ये जो होगा वर्म होगा, ठीक है ना। वर्म होता है कीड़ा। अब जो वर्म होते हैं डिफरेंट किस्म के होते हैं, जिस तरह से एस्केरियासिस होता है या अर्थवर्म होता है। अर्थवर्म जो होता है ठीक है ना, जो जो ज़मीन में होते हैं ब्राउन कलर के जो कीड़े होते हैं, या वो वाला हो सकता है आपको लगेगा। देन राइटर खुद ही बोलता है नहीं, नो नन ऑफ दिस, इनमें से कोई भी नहीं है। तो राइटर ने खुद ही बता दिया ना ही फ्लाई है, ना ही मॉस्किटो है और ना ही वर्म है, ठीक है।
It is the ant. Then writer खुद ही हमें बता रहा है कि ये कौन सा है, आंट। ये जो इंसेक्ट है जो सबसे स्मॉलेस्ट एंड वाइजेस्ट है, ठीक है ना, जो सबसे जो है स्मॉलेस्ट और वाइजेस्ट जो है इंसेक्ट है वो कौन सा है, आंट। दी कॉमनेस्ट, कॉमनेस्ट का मतलब है जो आमतौर पर पाया जाता हो, तो जो आंट है वो सबसे ज़्यादा जो है पाई जाती है। The smallest but the wisest insect, जो एंट है हमारी वो सबसे स्मॉलेस्ट है, सबसे छोटी है, लेकिन सबसे वाइजेस्ट है, सबसे जो है आ, मतलब दाना है, अक्लमंद है। The story of an ant's life surround sounds almost untrue. जो स्टोरी होती है एक एंट की ज़िंदगी की, एक चींटी की ज़िंदगी की, वो बिल्कुल ऐसी जब आप सुनेंगे तो आपको लगेगा ये सही नहीं हो सकती, ये अनट्रू है, ऐसा सही नहीं हो सकता आंट के बारे में। But people have kept ants as pets, ठीक है ना, लेकिन जो लोग हैं वो चींटियों को एज पेट्स रखा करते थे, ठीक है ना, लेकिन लोगों ने चींटियों को जो है एज पेट्स जो है रखा है, ठीक है। तो पहले हमें बताता है कि सबसे जो वाइजेस्ट एंड जो सबसे स्मॉलेस्ट जो इंसेक्ट है वो, वो है एंट, सबसे कॉमनली पाया जाता है। एंड then हमें बताता है कि अगर एंट के बारे में या उसकी लाइफ के बारे में अगर आप सुनोगे तो आपको जो है बिल्कुल जो है इस बात पे यकीन नहीं आएगा कि ऐसा सही था। तो वहीं पे आगे हमें जो है वो स्टोरी सुनाता है, ठीक है ना, जिसके बारे में जो हमें कहता है कि आपको लगेगा ये सही नहीं था। एंड क्या बात आगे इसने की, इसने कहा कि जो हमारे एंट्स हैं, ठीक है ना, इनको कभी पालतू भी रखा जाता था। पालतू का मतलब है जिनको घर में, जिस तरह से हमारे घर में गाय होती है, बैल होता है, ठीक है ना, बकरी होती है, ये क्या है, पालतू है। जिस तरह से कैट होती है, जिस तरह से डॉग होता है, ये पालतू है, ठीक है। तो इस तरह से एंट्स जो हैं इनको भी घर में पाला जाता था। And have watched their daily behaviour closely, और जो है इनका जो है आ, देखा गया है, इनका देखा गया है बिहेवियर का दिन को ये कैसे रहती है, कैसे करती है, आ, पूरा दिन जो है क्लोजली इनका जो बिहेवियर है वो देखा है। So we know a number of facts about this tiny, तो इसलिए जो है हम बहुत सी जो फैक्ट्स है, बहुत सी जो फैक्ट्स हैं, ठीक है ना, बहुत से जो चीज़ें हैं, ठीक है ना, इस छोटे से, दिस टाइनी, टाइनी का मतलब है छोटा, बहुत छोटा, इस टाइनी सा जो hard working, tiny hard working and intelligent, ठीक है, क्रिएचर जो है, तीन करेक्टरिस्टिक्स इसने मेजरली यहाँ पे मेंशन किए हैं, टाइनी, हार्ड वर्किंग और इंटेलिजेंट। ये जो क्रिएचर है इसके बारे में हमें बहुत सी चीज़ें पता चली हैं, क्योंकि लोग इनको क्या किया करते थे, घर में पाला करते थे, दैट्स वाई बहुत सी चीज़ें हमें इनके बारे में पता चल गई, ठीक है। तो ऊपर वाले पैराग्राफ में हमने सीखा कि सबसे वाइजेस्ट और स्मॉलेस्ट जो इंसेक्ट है वो आंट है, एंड लोग इनको घर में रखा करते थे, एंड इस तरह से हमारे हमें जो है बहुत सी चीज़ें जो है इस टाइनी हार्ड वर्किंग और इंटेलिजेंट क्रिएचर के बारे में पता चल गई है।
An ant uses its feelers or antennae to talk to other ants by passing messages through them, ठीक है ना। जो एक आंट होती है ये इस्तेमाल करती है, ये इस्तेमाल करती है इसके फीलर्स की। फीलर्स क्या होते हैं, इसके ऊपर ये वाले जो दो हैं ना आगे, ये दो, ठीक है ना, इन फीलर्स की या इस एंटीना, इसको एंटीना भी कहते हैं, ठीक है ना। ये जो देखेंगे आपको ये आगे दो देखने को मिलेंगे, ठीक है, ये दो आपको देखने को मिलेंगे। तो ये इन एंटीना से, इनको फीलर भी कहते हैं, फीलर्स भी कहते हैं, इनको एंटीना भी कहते हैं। इनसे ये जो है बात करती है दूसरी आंट से, एक आंट दूसरी आंट से बात करती है और इनसे ये मैसेज भेजती है, मैसेज भेजती है। अगर किसी को एक बात करनी होगी दूसरा उसको, दूसरी आंट उसको समझती है, ठीक है ना। दूसरी आंट जब बात करती है वो पहली वाली को समझती है सिर्फ इस एंटीना से, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं आपको पूछ रहा हूँ फिर से कि एंटीना क्या होता है। एंटीना होता है जो हमारी चींटी के आगे तो छोटे छोटे बाल होते हैं, हम उनको एंटीना कहते हैं, ठीक है। Watch a row of ants moving up or down the wall, ठीक है ना। आप जो है एक रो जो है, एक लाइन, रो का मतलब है एक लाइन देखो चींटियों की जो दीवार के ऊपर या नीचे मूव कर रही होंगी, ठीक है ना। ऊपर या नीचे जो है दीवार के जो मूव कर रही होंगी उनमें आप क्या नोटिस करोगे, Each ant greets all the others coming from the opposite direction by touching their feelers. जितनी भी आंट्स होती हैं, जितनी भी आंट्स होती हैं वो सभी आंट्स क्या करती हैं, अगर दूसरी साइड से कोई आंट आ रही होगी तो वो सब जो है उनको ग्रीट करती है उनके एंट, उनके एंटीना को टच करके, उनके फीलर्स को जिस तरह यहाँ टच करके जो है ना मूव कर रही है, ये वाली आंट जो है अब ये वाली इसको टच करेगी, अब ये वाली पीछे से, सब जो है एक दूसरे को एंटीना को टच करके जाती है जब दूसरी डायरेक्शन में कोई जा रहा हो, ठीक है। चलिए, There are many kinds of ants. हमें जहाँ पे जो राइटर बता रहा है कि जहाँ पे जो है बहुत से किस्म की जो है चींटियाँ होती हैं। The commonest among them are black or red ones. सबसे जो कॉमन, सबसे जो ज़्यादा पाई जाती है वो कौन सी पाई जाती है, ब्लैक और red. We have seen them since we are we were children. हमने जो है इन चींटियों को देखा है तब से जब से हम बच्चे थे। But haven't paid enough attention to them. लेकिन हमने ज़्यादा कभी ध्यान नहीं दिया, अटेंशन नहीं दी, ठीक, ज़्यादा अटेंशन हमने इनको नहीं दी। किनको नहीं दी, इन चींटियों को नहीं दी। Where do they live, ये वो जो हैं कहाँ रहती हैं, कहाँ रहती हैं, लिव का मतलब है रहती हैं, वो कहाँ रहती हैं, हमने कभी नहीं सोचा कि वो कहाँ रहती हैं। In their comfortable homes called nests or ant hills, ठीक है ना। जहाँ पे आगे आगे हमें राइटर खुद ही बताता है कि वो रहती है अपने आरामदायक, कंफर्टेबल का मतलब है आरामदायक घरों में, जिनको हम क्या कहते हैं, नेस्ट्स, घोंसले या एंट हिल्स, इनके घर का नाम एंट हिल्स भी है।
Each has hundreds of little rooms and passages. Each जो एंट हिल होता है या नेट्स, जो इनके नेस्ट्स होते हैं उनमें हंड्रेड्स ऑफ लिटिल रूम्स होते हैं, हज़ारों मतलब हंड्रेड्स में, सौ में जो है उसके अंदर रूम्स होते हैं और पैसेजेस होते हैं और अंदर गलियां भी होती हैं बहुत सी। In some of these rooms the queen ant lay eggs. इन इनके कुछ रूम्स में जो इनका घर होता है, एंट हिल्स होती है, उनके कुछ रूम में जो है जो फीमेल जो क्वीन होती है, फीमेल एंट होती है, वो क्या करती है, अंडे देती है वहाँ पे, ठीक है ना। Others are nurseries for the young ones called grubs, ठीक है ना। दूसरे जो होते हैं वो नर्सरीज होते हैं, ठीक है ना। वो क्या करते हैं, आ, जो जो भी बच्चे यहाँ से पैदा होंगे, इन अंडों से पैदा होंगे, जो बाकी जितनी भी चिमटी चिमटियाँ होती हैं वो उनकी देखभाल करते हैं, उनके लिए खाना लाते हैं, सब कुछ करते हैं, ठीक है ना। तो जो जो छोटे बच्चे होते हैं इनको कहते हैं, क्या कहते हैं, ग्रब्स। जो नए नए अंडों से निकलते हैं उनको ग्रब्स कहते हैं, ठीक है। जिस तरह यहाँ पे आप देखें कि ये वाले ग्रब्स हैं, बाकी जो हैं बड़े यंग वंस आंट्स जो हैं ये नर्सरीज हैं, ये इनके लिए कुछ लाते हैं, ठीक है। वर्कर्स हैव देयर, जो वर्कर्स होते हैं काम करने वाले जो एंट्स होते हैं, ठीक, हैव देयर रिजर्वड क्वार्टर्स, ठीक है ना, उनके रिजर्वड क्वार्टर्स होते हैं, ठीक है ना, मतलब उनके जो है पर्टिकुलर जो है क्वार्टर वहीं पे कुछ रूम होते हैं। They spend most of their time searching for food. जो वर्कर्स होते हैं ज़्यादातर ये अपना टाइम किस में सर्च करते हैं, फूड को, खुराक ढूंढने में जो है अपना टाइम लगाते हैं। Some rooms serve as store houses for this food, ठीक है ना। कुछ कमरे जो होते हैं वो स्टोर हाउसेस का काम करते हैं इन एंट हिल्स के अंदर, ठीक है ना, जिसके अंदर जो है फूड रखते हैं ants. Soldiers have separate barracks, जो सोल्जर्स होते हैं, ठीक है ना, जो एंट्स के सोल्जर्स होते हैं उनकी अलग से बैरक होती है, सोल्जर्स अलग से रहते हैं, ठीक है। No worker has ever try to live in soldiers house, कोई भी वर्कर जो है कभी वो सोल्जर के जो रूम होता है, जो सोल्जर्स का सेक्शन होता है, उसमें रहने की कोशिश नहीं करेगा। वर्कर्स का अपने रूम्स होते हैं, ठीक है ना, सोल्जर्स के अपने रूम्स होते हैं, ठीक है। और जो क्वीन होती है वो पर्टिकुलर कुछ रूम्स उनके लिए होते हैं जिसमें वो अंडे देती है। No soldier has ever gone out searching for food, कोई भी जो सोल्जर होता है वो फूड ढूंढने नहीं जाता, ठीक है ना, फूड ढूंढने नहीं जाता। फूड ढूंढना किन का काम होता है, जो वर्कर्स एंट्स होते हैं, ठीक है। जो काम कुछ आंट्स होते हैं इनके ग्रुप होते हैं, कुछ आंट्स का काम है वो फूड ढूंढते हैं, कुछ का काम होता है वो प्रोटेक्शन के लिए सफाई की ड्यूटी करते हैं। No worker or soldier or cleaner has harmed a grub, कोई भी वर्कर जो होता है या कोई सिपाही होता है चींटियों का या कोई क्लीनर होता है चींटियों का जो सफाई करता है, Has ever harmed a grub. Grub क्या होता है? जो छोटी चिमटियाँ जो अभी अंडों में से निकलती हैं छोटी छोटी, उनको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता, कोई भी उनके साथ छेड़छाड़ नहीं करता। So you see an ant's life is very peaceful. So तुम जो है इससे देख रहे हो कि जो चिमटियाँ हमें छोटी छोटी दिखती हैं, इनकी ज़िंदगी जो है काफ़ी ज़्यादा पीसफुल है, आराम मज़े से ये अमन से रहते हैं, झगड़े वगड़े नहीं करते। Each does its share of work intelligently, ठीक है ना, हर कोई जो है अपना काम जो है इंटेलिजेंटली करता है, सही से करता है, ठीक है ना, पूरी अपना जो है पूरा एक्सेलेंस लगा के काम करता है। एंड ब्रेवली, और बहादुरी से सब अपना अपना काम करते हैं। And never fights with other members of the group, और कभी भी ये जो चिमटियाँ होती हैं, ठीक है ना, दूसरे मेंबर्स के ग्रुप्स के साथ नहीं झगड़ा करती, मतलब सोल्जर्स वर्कर के साथ झगड़ा नहीं करेंगे, वर्कर सोल्जर्स के साथ झगड़ा नहीं करेंगे, तो सब जो है अच्छे से रहते हैं मिलजुल के। तो यहाँ पे जो ऊपर हमने स्टोरी का कंप्रिहेंशन पार्ट पढ़ा, इसकी जो है हमें अब चेकिंग होगी कि क्या हमें जो है प्रॉपरली हम चीज़ें जो है हमने समझी कि नहीं समझी। The story of an ant's life sounds almost untrue, जो एक एंट लाइफ की जो स्टोरी है वो हमें ऑलमोस्ट जो है सही नहीं लगती। द इटैलिसाइज्ड फ्रेज मीन्स, ये जो ऑलमोस्ट अनट्रू है इसका क्या मतलब है? Highly exaggerated, too remarkable to be true, ठीक है ना, not by not based on facts, ठीक है ना। तो इसका क्या मतलब होगा? ऑलमोस्ट अनट्रू मतलब कि जो है पूरी तरह से वो सही नहीं है। तो इसका क्या मतलब होगा कि ये किस पे नहीं है, ये है not based on facts, facts पे नहीं है। पहले को हम लिखेंगे ये फैक्ट्स पे नहीं है इसलिए वो सही नहीं है। देन वी शो दूसरा one, and it is complete the following sentences. जो नीचे लिखे गए सेंटेंसेस हैं आप इनको क्या करिए, कंप्लीट करिए। ओके, सो जब हम इनको करेंगे एक्सरसाइज को हम सेपरेट करेंगे तो देन ये वाले जो हैं आप जो है एक ही बार जो है आपके हम कर देंगे। Is that clear? देन उसके बाद है हमारा in what ways, in what ways is an ant life peaceful, ठीक है ना, आ, किन तरीकों में जो है एक एंट जो होती है उसकी लाइफ जो है पीसफुल होती है, ठीक है। तो ये वाले जो है हमारे क्वेश्चंस हैं जिनको हम जो है अलग से जो है जब हम स्टडी करेंगे तो देखेंगे। इसके साथ ही ये वाली जो हमारा यहाँ पे पोर्शन है इसको हम करते हैं कंप्लीट, एंड जो है हम जो है यहाँ पे वीडियो को ब्रेक करके जो है इसके बाद सेकंड पोर्शन को डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट पोर्शन पे। टिल देन मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें।